हेलो स्ट्रेंट्स केसे हो मैं एक बार फिर आपका स्वागत करतू अपनी हिंदी की क्लास में मैं सब रिनाक्षी सोनी फॉम गीता ग्लोबल स्कूल आई विल टीच यू हिंदी सब्जेट फोर क्लास किस्टिल बैल इस इस यूर कोर्स बुक टिम टिम सीनियर केजी लास्ट व प्रेक्टिस कर रहे हैं ना घर पर ओकेश करते रहिए ठीक ही विदाट प्रेक्टिस कुछ नहीं आने वाला तो हम आगे का चेप्टर पड़ें जो हमारा रिमेनिंग था बड़ी की मात्रा का चलिए मैं आपको उसका जो रिमेनिंग पार्ट है वह आज आपको बढ़ाती ह तो दिस इस यो बड़ी की मात्रा वाले शब्द अब उसमें वापिस है कवीता है नटकट नीता किसकी है ये नटकट नीता आप देखिए यहाँ पर क्या आएगी आपके हम सारी बड़ी की मात्रा वाले शब्द हैं क्या है बड़ी की मात्रा वाले शब्द ठीक है सबसे प खाया एक पपीता वथा वह मीठा मीठा दिखा तभी एक चीता डरी डरी सी मीता मगर ना डरी गीता कहती ए मीता नकली नकली चीता वह थी वह नठकटर नीता वही बनी थी चीता ठीक है बच्चों एक बार फिर नीता मीता गीता सबने खाया एक पपीता था वह मीठा मीठा दिखा तभी एक चीता डरी डरी सी मीता मगर ना डरी गीता कहती ए मीता नकली नकली चीता थी वहा नठकटर नीता वह बनी थी चीता ठीक है अब यह थी क्या पॉयम हो गए आपकी किसकी थी नीता मीता गीता की जिसमें क्या था एक चीता आता है जिससे क्या होती मीटा डर जाती है लेकिन गीता नहीं डरती है क्योंकि गीता ही क्या होती है वो चीता बनकर उनके सामने आ जाती है अब क्या है यहाँ पर अभ्यास कारे यहाँ पर अलाला अक्षर लिखे हैं आप उन अक्षरों को मिलाकर यहाँ पर लिखेंगे तो हाथी अब आप इसे वही आगे बच्चों आपने कभीता मैंने आपको कभीता पढ़ाई थी उसी कभीता के कुछ पंक्तियां यहाँ पर दी हुई हैं जो पूरी नहीं है आपको सही शब्द लिखकर इस पंक्तियों को पूरा करना है सबने खाया एक अब क्या खाया था सबने एक पपीता तब दिखा तबी एक अब उनको क्या दिखा था एक चीता डरी डरी सी कौन थी? डरी डरी सी मीता थी कौन थी? मीता मीता वह थी वह नटखट? थी वह नटखटे? नीता कौन थी वह? कौन चीता बन के आया था? नीता बन कर आई थी तो ठीक है बचो पंक्तियों को हमने पूरा कर दिया है कविता में से देख कर आप क्या है? समान शब्द से मिलान कीजिये आप क्या है? यहाँ पर कोई शब्दी दिये हुए है यहाँ पर भी दिये हुए है सेम शब्द को चाट कर आपको उनको मिलाना है जैसे एक्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है दीदी को किस से मिलाया? दीदी से और थाली को हम किस से मिलाएंगे? थाली से सीता को सीता से शीशी को शीशी से और नीला को नीला से ठीके हमने अब क्या किया इसमें? शब्द को शही शब्द के साथ मिलान कर दिया है अब क्या है बच्चों? यहाँ पर क्या कोशन है? उल्टे पुल्टे शब्दों को सही क्रम में लिखिए अब यहाँ पर कुछ पिच्चर्स दिविए और उन पिच्चर्स का नाम को क्या कर दिया? उल्टा कर दिया मलब सीक्वेंस में नहीं लिखा है अब आपको बताना है कि ये किसकी पिचर है और इसका सही शब्द क्या है अब ये किसका है पपीता तो इसने पहले क्या लिखा था तापीप तापीप नहीं होता पपीता होता है तो इसने यहाँ पर उसको शही तरीके से लिख दिया अब है चीता चीता, अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, चीता, फिर, एक, एक, फिर, किसकी ज़स्वीर है, लड़की की, लड़की, लड़की, तो this one is your homework, आपको यह जो दो points है, question है, आपको किस में करने है, अपनी notebook में लिखना है, अगेन, आपको किस की मातर लगाकर पूरा सब्द बनाना है, बड़ी की मातर लगाकर, अब ता में हम बड़ी की मातर लगाएंगे, तो क्या बन गया, तीर, तीर, अब किसकी photo है, रा, ना में एकी मातर लगाएंगे, तो नी, रा, नी, अब सा में एकी मातर लगाएंगे, तो C, T, C, T फिर ला में की मतलब लगाई तो ली, चा में की मतलब लगाई तो ची, ली, ची, तीर, रानी, C, T ली, ची, गोट इट? अब यहाँ पर आपको क्या करना है? This is your homework. आपको इस homework को अपनी बुक में ही करना है. सबसे पहले वही आप इन dots को trace करेंगे और जो line यहाँ पर लिखी हुई है आप उनको यहाँ पर लिखेंगे. इस वाली तीन वाली line में आपको यह वाला sentence लिखना है और नीचे जो इन तीन line blank है उनको आपको यह वाला sentence लिखना है. तो बच्चो यहाँ पर के चेप्टर मैं finish करती हूँ. I hope आपको आ की मात्रा, छोटी इकी मात्रा और बड़ी इकी मात्रा वाले शब्द पहचानने में आ गए होंगे. और आप उसकी practice भी घर पर कर रहे हो ना? ओके, practice करते रहना बच्चों. ठीके, तो मैं इस चेप्टर को यहीं पर समाप करती हूँ. आगे फिर मैं आपको next वीडियो में new topic के साथ फिर से मिलूँगी. हमारा जो new topic होगा वहा है छोटे हूँ की मात्रा वाले शब्द. ठीके, तब तक के लिए practice करते रहे हैं. Till then, goodbye, take care. Thank you.